हेलो दोस्तों, वेलकम टू Sleepy Classes। तो आज की फ्यू मिनट सीरीज में काफी इंटरेस्टिंग सा टॉपिक हम डिस्कस करेंगे, काफी हॉट शॉट टॉपिक है, करंट अफेयर्स का टॉपिक है, Silicon Valley Bank का जो कोलैप्स हुआ है, क्या इसके कारण रहे हैं, आपके लिए इंपॉर्टेंट रहते हैं। एक एस्पिरेंट के भी दिमाग में रहता है कि किस तरीके का क्वेश्चन पूछा जा सकता है, किस प्रकार की चीज़ों के बारे में इस करंट अफेयर में डिस्कस किया जाएगा। तो वही जो फोमो रहता है उसे दूर करेंगे आज हम आज के सेशन के माध्यम से। तो बेसिक से अंडरस्टैंडिंग डेवलप करेंगे, क्या ये कोलैप्स हुआ है, क्यों हुआ है, क्या यहाँ पर इस बैंक की गलती रही है, किस प्रकार से उसे अवॉइड कर सकते थे, साथ के साथ क्या Course of Action है, and last but not the least India के ऊपर किस तरीके का इंपैक्ट यहाँ पर देखा जा सकता है। तो शुरुआत करते हैं कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स के साथ कि before the crisis sixteenth largest bank आपका यूनाइटेड स्टेट्स में माना जाता था, and apart from that California में इसके हेडक्वार्टर्स थे। फोकस था इसका startup as well as venture capitalist के ऊपर कि जितने भी आपके बड़े बड़े कैपिटलिस्ट थे वो SVB से थोड़ा बहुत पैसा उठाते थे, SVB यहाँ पर फंडिंग प्रोवाइड करता था स्टार्टअप्स को, और उन स्टार्टअप्स का ये डिपॉजिट अकाउंट भी यहाँ पर मैनेज करते थे। अब ये यहाँ पर मैनेज किया जाता है पूरा SVB बैंक आपके SVB फाइनेंशियल ग्रुप द्वारा। तो बेसिक से आपके फैक्ट्स हैं जो कि इस बैंक से रिलेटेड आपको पता होने जरूरी है। तो करंट अफेयर का ही टॉपिक है, तो उससे रिलेटेड एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आप सभी के लिए कि Sleepy Classes द्वारा 2024 के अटेम्प्ट को मद्देनजर रखते हुए करंट अफेयर प्रोग्राम शुरू हो चुका है, जिसमें डेली बेसिस पर आपके लेक्चर्स अपलोड किए जाते हैं। सिक्स डेज अ वीक आपके लेक्चर्स यहाँ पर रहते हैं। सब्जेक्ट वाइज वीकली कंपाइलेशन आपको यहाँ पर प्रोवाइड की जाती हैं, जिसमें यदि कोई भी पीवाईक्यू टॉपिक से रिलेटेड ऑलरेडी आ चुका है तो उससे भी हम यहाँ पर डेफिनेटली डिस्कस करते हैं, चाहे वो प्रीलिम से रिलेटेड हो या मेन से रिलेटेड हो। और मैं खुद के बारे में बताऊं तो मेरा नाम अरविंद गुलेरिया है और मैं Sleepy Classes में इकोनॉमी पढ़ाता हूं। तो यदि आप कोई भी कोर्स यहां पर अवेल करते हैं तो आप इस कोड को यहां पर यूटिलाइज कर सकते हैं, जिसके माध्यम से आप टेन परसेंट का डिस्काउंट यहां पर पा सकते हैं। अब बात करते हैं इस पूरे सिनेरियो के बारे में। तो सबसे पहले क्वेश्चन आता है कि Banks काम कैसे करते हैं। तो किसी भी बैंक में कोई ना कोई व्यक्ति अपना पैसा डिपॉजिट करता है, बैंक कुछ ना कुछ पैसा उसके लिए रिजर्व में मेंटेन करके रखता है एज पर द रिक्वायरमेंट्स, कुछ पैसा उसे वो इंटरेस्ट के तौर पर वापस भी करता है, बाकी जो पैसा बचा वो बैंक आगे जाके फर्दर लोन में कन्वर्ट करता है, जिससे वो पैसा कमाता है, प्रॉफिट्स बुक करता है, इंटरेस्ट जो वहां पर डिपॉजिट रखा है उसे वापस कर देता है, एंड प्रोसेस कंटिन्यूस की उसे दोबारा से लोन में कन्वर्ट कर देता है। तो एक बेसिक सी प्रोसेस है जिसके हिसाब से यहां पर बैंक काम करता है। सो बेसिकली जो पैसा बैंक के पास यहां पर आ रहा है वो बैंक की लाइबिलिटी है, और जो यहां पर पैसा बैंक उधार दे रहा है वो बैंक का एसेट है। सिंपल सा पॉइंट है, सिंपल सा कॉन्सेप्ट है जो कि आई होप आपको यहां पर क्लियर हो। तो इस पर्टिकुलर बैंक की क्या कहानी थी, एक स्टोरी है, आइए स्टोरी के तरीके से समझने की कोशिश करते हैं। तो जैसे कि मैंने आपको बताया, इस बैंक का मोस्टली फोकस था स्टार्टअप्स के ऊपर, ठीक है। तो जो डिपॉजिट्स थे स्टार्टअप्स के वो यहाँ पर होल्ड करके बैठे थे, एज वेल एज ये लोन्स भी यहाँ पर एक्सटेंड करते थे कि मेजॉरिटी ऑफ द जिनके डिपॉजिट्स यहाँ पर थे वो स्टार्टअप्स को यहाँ पर बिलोंग करते थे। डेफिनेटली स्टार्टअप्स को बिलोंग करेंगे तो छोटा मोटा अमाउंट तो यहाँ पर रहेगा नहीं, मिलियंस ऑफ डॉलर्स में यहाँ पर अमाउंट रहेगा। सो, इनके द्वारा यहाँ पर एक्टिविटीज जो देखी गई, जिसके आधार पर इनके पास बहुत सारा पैसा यहाँ पर अवेलेबल था, बट डेफिनेटली उस पैसे को कैसे आगे जाके कन्वर्ट करें, कैसे उसे और बेहतर बनाएं, कैसे अपने लिए एसेट्स क्रिएट करें, वो उनके पास ऑप्शंस अवेलेबल नहीं थी। तो इन्होंने क्या किया उसे इन्वेस्टमेंट में चैनलाइज कर दिया, जैसे कोई भी व्यक्ति या कोई भी एंटिटी वहां पर करेगी। बट इनकी जो इन्वेस्टमेंट थी वो हेल्ड टू मैच्योरिटी सिक्योरिटीज में थी। अब ये जो टर्म है ये डेफिनेटली यहां पर करंट अफेयर्स में उठी है। अब क्या है ये हेल्ड टू मैच्योरिटी सिक्योरिटीज? भैया सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, जो हम बॉन्ड्स के बारे में बात करते हैं, सरकारी बॉन्ड्स के बारे में बात करते हैं, बट अगर इन सिक्योरिटीज की हम बात करें तो इनका टर्म पीरियड जो मैच्योरिटी डेट है वो तीस तीस साल की यहां पर है। कि इन्होंने क्या किया कि बॉन्ड वहां पर खरीद लिया, डिस्काउंट पे भी खरीद सकते हैं कि मान लीजिए आपका सौ रुपए का, अब यूएस का अगर बात की जा रही है तो रुपए में क्यों बात करें, डॉलर्स में बात करेंगे कि सौ रुपए की उस बॉन्ड की फेस वैल्यू है और इन्हें नब्बे डॉलर में वहां पर मिल गया। तो इनके द्वारा इस प्रकार की बॉन्ड्स में बहुत ज्यादा इन्वेस्टमेंट की गई कि एट द एंड जब 30 साल कंप्लीट हो जाएंगे तो इनको वहां पर उस बॉन्ड के सौ रुपए यहां पर मिल जाएंगे, जिन्हें हम कहते हैं held to maturity securities. But अगर उससे पहले ये बेचना चाहते हैं तो वो सेकेंडरी मार्केट में बेची जा सकती हैं, जो भी उस टाइम का करंट प्राइस यहां पर रहेगा। तो बेसिकली इनके पास जो बहुत सारा पैसा यहाँ पर अवेलेबल था, स्टार्टअप्स के जो डिपॉजिट्स यहाँ पर अवेलेबल थे, जैसे कि हमने देखा बैंक कैसे काम करता है, उसे एसेट में कन्वर्ट करने के लिए इन्होंने इस प्रकार की इन्वेस्टमेंट में, बॉन्ड्स में यहाँ पर इन्वेस्ट कर दिया। चलो अच्छी बात है, तीस साल के बड़े बड़े बॉन्ड्स में यहाँ पर इन्वेस्ट कर दिया। बट वहां पर क्या हुआ कि फेडरल रिजर्व ने अपना इंटरेस्ट रेट बढ़ाना शुरू कर दिया। ठीक है जी, डेफिनेटली उनके द्वारा जो इंपैक्ट यहाँ पर देखा गया है वो तो हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं, जिसका असर इंडिया के ऊपर भी देखा गया। बट अब यूएस के कंटेक्स्ट में बात करते हैं कि वहां पर क्या हुआ कि फेडरल रिजर्व ने इंटरेस्ट रेट बढ़ाने शुरू कर दिए इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने के लिए, रेपिटेटिवली यहां पर स्टेप्स लिए गए। अब डेफिनेटली किसी भी एंटिटी, किसी भी ऑर्गेनाइजेशन, किसी भी कॉर्पोरेशन के लिए यहां पर उधार लेना महंगा हो गया, कॉस्ट ऑफ बोरोइंग यहां पर बढ़ गई। तो उन्होंने क्या करना शुरू कर दिया, उन्होंने अपने फंड्स को यहां पर एक्सेस करना शुरू कर दिया कि जो फंड्स इस पर्टिकुलर बैंक के पास यहां पर अवेलेबल थे। अब उस टाइम पे जब इंटरेस्ट रेट बढ़ा दिए गए तो फंडिंग विंटर का कॉन्सेप्ट वहां पर सामने आया। हम पहले भी इसको फ्यू मिनट सीरीज में डिस्कस कर चुके हैं। तो बेसिकली ये जो फंडिंग विंटर का कॉन्सेप्ट यहाँ पर क्या था कि अब लोगों का या जो इन्वेस्टर्स का यहाँ पर टेंडेंसी कम से कम होता जा रहा है किसी भी स्टार्टअप में पैसा लगाने के लिए। क्यों? क्योंकि उस प्रकार के प्रेशर्स वैसे क्रिएट हो चुके हैं, इंटरेस्ट रेट वहां पर इकोनॉमी में बढ़ रहा है। तो वैसे ही कॉन्सेप्ट यहाँ पर भी देखा गया। तो जब इस प्रकार का पैसा स्टार्टअप्स को मिलना बंद हो गया, फंडिंग मिलनी वहां पर बंद होगी, तो जो उनके डिपॉजिट्स इस बैंक के पास अवेलेबल थे उन्हें वो एक्सेस करना शुरू कर दिया, जिसके चलते वो अपने डिपॉजिट्स को विड्रॉ करने लग पड़े। बट अब इन पर्टिकुलर बैंक ने यहां पर क्या किया था कि इन्होंने उन डिपॉजिट्स को इन इन्वेस्टमेंट्स में इन्वेस्ट कर रखा था, जो कि 30 साल की मैच्योरिटी यहां पर, रफली से एग्जांपल दे रहा हूं, जो कि 30 साल की मैच्योरिटी यहां पर होल्ड कर रखी थी, या फिर आप इन्हें लॉन्ग टर्म की सिक्योरिटीज यहां पर कह सकते हैं, लॉन्ग टर्म बॉन्ड्स आप इन्हें यहां पर कह सकते हैं। तो डेफिनेटली दे वर फोर्स्ड कि उन्हें अपनी इन्वेस्टमेंट्स लॉस पर वहां पर बेचनी पड़ी। तो ये बेसिक सा सिनेरियो यहां पर हुआ है, जिसकी वजह से इस बैंक ने यहां पर बहुत ज्यादा लॉस बियर किया है, जिसके चलते यहां पर यूएस की गवर्नमेंट ने कार्रवाई करनी इन पर शुरू कर दी है। तो एक सिंपल सा फैक्ट यहां पर देखते हैं कि किस प्रकार की बैलेंस शीट वहां पर दिख रही थी सिलिकॉन वैली बैंक की दिसंबर 31 2022 की।
ये हैं वो held to maturity securities. 91 billion US dollars की इसमें इन्वेस्टमेंट की गई थी कि अगर इन्हें उस दौरान बेचा जाना जो कि शुरू हो चुका था तो वो कम रेट में बिकेंगी। रीजन बीइंग इंटरेस्ट रेट्स वहां पर बढ़ रहे थे, ठीक है जी। इंटरेस्ट रेट्स का बॉन्ड के प्राइसेस के साथ इनवर्स रिलेशन हम यहां पर देखते हैं, ठीक है जी, कि रीजन बीइंग कि जैसे जैसे इंटरेस्ट रेट बढ़ते जाते हैं वैसे वैसे इकोनॉमी आपकी थोड़ी स्लो डाउन भी होती है, ग्रोथ वहां पर थोड़ी कॉन्ट्रैक्ट हो जाती है, तो वहां पर लोग इस तरीके के बॉन्ड्स में पैसा डालने से थोड़ा कतराते हैं, ठीक है। बॉन्ड्स में पैसा डालने से वो कतराएंगे, जैसे उसकी डिमांड यहाँ पर कम होगी तो जनरली बॉन्ड के प्राइसेस गिरने शुरू हो जाएंगे और वही चीज यहाँ पर भी दिखेगी। तो यहाँ पर एक बड़ा ही इंटरेस्टिंग सा नंबर है कि टोटल इक्विटी इनकी कितनी थी, तो वो आप देख सकते हैं कि 16 बिलियन यूएस डॉलर्स की यहाँ पर इक्विटी मेंशन की गई है कि जितनी उनकी यहाँ पर लाइबिलिटीज थी, जितने उनके यहाँ पर एसेट्स थे, उनमें से जो नेट इक्विटी इनकी 16 बिलियन डॉलर्स की यहाँ पर आ रही थी। अब एक और यहाँ पर हम देखेंगे Balance Sheet जो कि SVB की वेबसाइट पर ही अवेलेबल है कि बेसिकली इनके द्वारा जो हेल्ड टू मैच्योरिटी सिक्योरिटीज का जो यहाँ पर बताया गया है 91 बिलियन यूएस डॉलर्स का अमाउंट, बट अगर उस दौरान की वैल्यू इनकी देखें जब आपकी Balance Sheet प्रिपेयर की गई towards the end of the 2022, तो उस टाइम पे इनकी वैल्यू 76 बिलियन डॉलर चल रही थी। तो आप खुद ही रफ आइडिया लगा सकते हैं कि यहाँ पर इन्हें लॉस 15 बिलियन यूएस डॉलर्स का हो रहा था। तो लॉस 15 बिलियन यूएस डॉलर्स का हो रहा है, सिर्फ और सिर्फ इक्विटी उनके पास 16 बिलियन यूएस डॉलर्स की पड़ रही है। सो डेफिनेटली इनकी जो प्रॉफिटेबिलिटी थी उसके ऊपर क्वेश्चन रेज होने शुरू हो गए और यहाँ पर जितने भी आपके इस प्रकार के स्टार्टअप्स थे जिनके डिपॉजिट से बैंक कंट्रोल करके बैठा था, उन्होंने यहाँ पर विड्रॉल की डिमांड करना शुरू कर दी और वो बिलियंस में यहाँ पर डिमांड आनी शुरू हो गई। तो ये मेजर कारण था जिसके चलते SVB जो आपका पूरा बैंक था ये यहाँ पर कोलैप्स कर गया। तो यहाँ पर एक बड़ी इंपॉर्टेंट टर्म के बारे में जिक्र होता है जो कि I think आपने जितनी वीडियोस देखी होंगी शायद उसमें मिस भी हो गया होगा कि Asset/Liability Management, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है किसी भी कंपनी के लिए अगर उन्हें सस्टेनेबल तरीके से वहां पर काम करना है, कि डेफिनेटली यहां पर आपको एसेट्स कैश फ्लोज का यहां पर अच्छे तरीके से मैनेजमेंट करना है ताकि अगर किसी भी प्रकार का लॉस फ्यूचर में आप बियर करें सो डेफिनेटली आपको किसी भी तरीके की दिक्कत वहां पर ना आए, आपकी कंपनी की वायबिलिटी के ऊपर क्वेश्चन यहां पर रेस हो। तो सम ऑफ द कॉमन जो रिस्क यहां पर देखे जाते हैं इस प्रकार की Asset/Liability Manage करने में वो रहते हैं इंटरेस्ट रेट का risk as well as the liquidity risk की वहां पर लिक्विडिटी क्रंच आ गया, पैसे अवेलेबल नहीं है, या फिर इंटरेस्ट रेट वहां पर बढ़ने शुरू हो गए, ठीक है, जिसकी वजह से उनकी कॉस्ट ऑफ बोरोइंग यहां पर बढ़नी शुरू होगी। तो किसी भी एंटिटी को यहां पर अपने एसेट्स को मेंटेन करके रखना है, एक सब्सटैंशियल अमाउंट यहां पर मेंटेन करके रखना है कि at the time of loss वो अपनी लाइबिलिटीज को इजीली कवर कर सकें। तो ये बेसिक सा पॉइंट है। अब इस चीज को कवर कैसे करते हैं, कैसे इसको मैनेज किया जाता है, कैलकुलेट कैसे किया जाता है, वो किया जाता है एसेट कवरेज रेशियो से। कि मान लीजिए एसेट कवरेज रेशियो में क्या-क्या बात की जा रही है कि बेसिकली हम बुक वैल्यू जो रहेगी किसी भी प्रकार के टोटल एसेट्स की, ठीक है जी, उन्हें हम यहां पर लेंगे। इनटेंजिबल एसेट्स को हम यहां पर इंक्लूड क्यों नहीं करते कि भाई साहब इन्हें एट द टाइम ऑफ कभी भी अगर आपको अपने लॉसेस को नेट जीरो वहां पर करने की कोशिश करनी, लॉसेस को बियर करना, तो आप इनटेंजिबल एसेट्स को इजीली वहां पर वैल्यू नहीं लगा सकते, तो इन्हें हम यहां पर हटा देते हैं। उसके अलावा जो भी करंट लाइबिलिटीज रहेंगी या फिर जो भी आपकी शॉर्ट टर्म डेट ऑब्लिगेशंस रहेंगी उन्हें हम यहां से बाहर निकाल देंगे, उसे हम डिवाइड कर देंगे टोटल डेट आउटस्टैंडिंग से, ठीक, कितना आपका उधार यहां पर बचता है। तो इसकी जितनी ज्यादा बड़ी रेशो बढ़ती जाए, ठीक है, इसका नंबर जितना बढ़ता जाए उतना ही कंपनी के लिए वो वायबल है। हालांकि बात करें क्या एग्जैक्ट नंबर रहता है तो वो इंडस्ट्री टू इंडस्ट्री वहां पर डिपेंड करता है। इंडस्ट्री एवरेज किसी भी आप निकाल सकते हैं एसेट कवरेज रेशो की, उस हिसाब से वहां पर आपका उस इंडस्ट्री एवरेज के आसपास ही रहना चाहिए। बट जितना बेहतर आपका ये रेशो रहेगा उतनी ही बेहतर उस कंपनी की मैनेजमेंट है अपने एसेट को मैनेज करने की कि at the time of loss वो उन्हें वहां पर बियर कर सके। तो ये बेसिक सा पॉइंट है, ये बेसिक सी रेशो है जिसके बारे में आपको पता होना जरूरी है, जो कि एस एफ बी, जो SVB बैंक में बेसिकली बहुत ज़्यादा हाईलाइट की गई है कि भाई साहब वो अपने एसेट्स और लाइबिलिटी को ढंग से मैनेज नहीं कर पाए। तो क्या रहेगा यहाँ पर Course of Action? तो बेसिकली इसके लिए deposit insurance national bank of Santa Clara यहाँ पर इमीडिएटली सेटअप कर दिया गया, ठीक है जी, ताकि जो भी यहाँ पर बिजनेस है उसको अब्जॉर्ब कर सके। एचएसबीसी ने यूके की जो ब्रांच है इनकी उसे एक पाउंड में यहाँ पर खरीद लिया है, ठीक है जी। तो एक पाउंड में खरीद तो क्या बहुत अच्छी डील है, बहुत सस्ते मिल गया? जी नहीं, जितनी भी डेट ऑब्लिगेशन है वो भी उनके साथ यहाँ पर आएंगी। उसके अलावा it has been formally placed in the receivership under the Federal Deposit Insurance Corporation. अब ये Federal Deposit Insurance Corporation basically क्या करती है, जितने भी डिपॉजिटर्स का पैसा बैंक अकाउंट में अवेलेबल है उसे यहाँ पर इंश्योर करती है। आपके लिए होमवर्क क्या है कि सेम इस प्रकार की एंटिटी इंडिया में भी है। कमेंट बॉक्स में जल्दी से उसका नाम मेंशन कीजिए और बताइए कितना अमाउंट यहाँ पर इंश्योर किया जाता है। तो इस केस में उन्होंने क्या बोला कि अप टू टू हंड्रेड, अगर हम उस तरीके से देखें कि दो लाख पचास हजार यूएस डॉलर्स तक का आपका अमाउंट वहां पर एलिजिबल रहेगा इंश्योरेंस में। बट जो हम स्टार्टअप्स की बात करें जिनका पैसा यहाँ पर अवेलेबल है वो तो इस अमाउंट से काफ़ी ज़्यादा है, तो बाकियों को कैसे भरपाई की जाएगी उसके लिए फॉर्मूला यहाँ पर वर्कआउट करने की बात की जा रही है। अपार्ट फ्रॉम दैट एक नई एंटिटी की यहाँ पर स्थापना करने की बात की गई है, बैंक टर्म फंडिंग प्रोग्राम, जो कि इन बैंक्स को इस प्रकार के लोन्स प्रोवाइड करेगा ताकि अपनी जितनी भी लाइबिलिटीज उनकी भरपाई ये कर सकें कि रिकैपिटलाइजेशन के तरीके से, बट कैपिटलाइजेशन नहीं हो रही, इन्हें थोड़ा उधार दिया जा रहा है ताकि अपनी लाइबिलिटीज को वहां पर क्लियर कर सकें। बट अब डेफिनेटली जितने भी ये डिपॉजिटर्स थे इस पर्टिकुलर बैंक में वो स्टार्टअप्स थे, तो उन्हें किसी प्रकार का कोई ना कोई तो लिक्विडिटी क्रंच यहाँ पर फेस करना ही पड़ेगा, ठीक है जी। तो अब वही देखना रहेगा कि कौन कौन से स्टार्टअप्स जो कि इंडिया में यहाँ पर काम कर रहे हैं, जिनके डिपॉजिट्स इस बैंक में थे, वो यहाँ पर अपना फाइनेंसेस को यहाँ मैनेज कर पाते हैं। आई होप ये चीज़ आपको यहाँ पर क्लियर होगी हो, ठीक है। तो साथ के साथ एक और इंपॉर्टेंट एक ब्रेकिंग न्यूज अगर हम एक तरीके से कहें, आपने सुना भी होगा इसके बारे में कि Silicon Valley Bank तो चलो ठीक था ही, उसका कोलैप्स हो ही गया, बट साथ के साथ एक और बहुत पुराना बैंक है सिग्नेचर बैंक यूएस का, उसका भी यहाँ पर कोलैप्स होने जा रहा है, कोलैप्स हो ही गया एक तरीके से कि डेफिनेटली जितने इन्वेस्टर्स या जितने डिपॉजिटर्स का वहां पर पैसा था, अब जब एक जगह से चिंगारी उठती है तो कहीं ना कहीं कॉन्फिडेंस थोड़ा सा डिपॉजिटर्स का हिल जाता है कि भैया हमारा पैसा सेफ है कि नहीं, तो हो सकता है कि वो भी इस तरीके से बैलेंस शीट इवेल्युएट करने बैठ गए सिग्नेचर बैंक की, तो उसमें भी इसी प्रकार की दिक्कतें वहां पर देखी गई हैं।
अपार्ट फ्रॉम दैट अब इंडिया में एक नई मुहिम यहाँ पर शुरू हो गई है कि यहाँ पर अब कह रहे हैं कि हिंडनबर्ग अभी तक कहाँ था। इंडिया के लिए तो बहुत जल्दी से उन्होंने काम कर लिया, इंडिया के लिए तो अडानी की रिपोर्ट बहुत जल्दी से निकाल दी। सिलिकॉन वैली बैंक या फिर ऐसे सिग्नेचर बैंक्स को जिन्हें उन्हें टारगेट करना चाहिए, अपने देश में करना चाहिए, उनसे रिलेटेड उनकी रिपोर्ट्स यहाँ पर कहाँ है। तो ये भी आजकल इंपॉर्टेंट न्यूज़ की आइटम चल रही है। साथ के साथ यहाँ पर जो बाइडन जी कहते हैं कि डेफिनेटली जो भी यहाँ पर रिस्पॉन्सिबल है सभी को यहाँ पर अकाउंटेबल ठहराया जाएगा, पूरी कड़क कार्रवाई यहाँ पर की जाएगी और देखा जाएगा कि किसकी गलती यहाँ पर है। चलो ये तो बेसिक सी न्यूज़ आइटम्स है। तो अब डेफिनेटली इंडियन स्टार्टअप्स के लिए अब एक ही डिमांड है SVB से कि पैसा है या नहीं है। तो क्या इंपैक्ट देखा जाएगा कि वाई कॉम्बिनेटर बहुत ही एक इंपॉर्टेंट इन्वेस्टर यहाँ पर देखा जाता है आपकी ग्लोबल इन्वेस्टमेंट कम्युनिटी में, तो उनके काफ़ी सारे की क्लाइंट्स हैं, one of the key clients ये माना जाता है इस पर्टिकुलर बैंक का। तो इन्होंने ओवर 19 स्टार्टअप्स में यहाँ पर फंडिंग प्रोवाइड की है और इन स्टार्टअप्स का जो पैसा है इस पर्टिकुलर बैंक द्वारा वहाँ पर मेंटेन किया जा रहा है। तो डेफिनेटली उसका इंपैक्ट वहाँ पर देखने को मिलेगा, कैपिटल क्रंच वहाँ पर आएगा। साथ के साथ जितने म्यूचुअल फंड इन्वेस्टर्स हैं जो कि इस प्रकार के इंटरनेशनल हाइब्रिड फंड्स में वहाँ पर पैसा लगा रहे थे, तो उनकी वैल्यूएशन में वहाँ पर फर्क पड़ेगा। Apart from that funding winter तो चल ही रहा था, इस प्रकार का जो कैश क्रंच यहाँ पर आ जाएगा तो डेफिनेटली उसके चलते जो फंडिंग विंटर है ये थोड़ा और इंटेंसिफाई यहाँ पर हो जाएगा। कंपनीज के लिए जब कैश क्रंच यहाँ पर रहेगा, उन्हें कैसे अपने एम्प्लॉयज़ की पेमेंट यहाँ पर करनी है, कैसे उनकी रेमुनरेशन करनी है, वो थोड़ा मुश्किल वाला पॉइंट यहाँ पर देखने को मिलेगा, जिसके चलते एम्प्लॉय को रिटेन करना एक बहुत बड़ा चैलेंज रहेगा इन सभी स्टार्टअप्स के लिए। तो ये बेसिक्स इन्फॉर्मेशन थी जो कि मैं आपके साथ यहाँ पर शेयर करना चाह रहा था। और इस तरीके से 2023 के मद्द अटेम्प्ट को मद्देनजर रखते हुए बहुत सारे हमारे concepts, current affairs, static portions cover किए जा रहे हैं हमारे Prelims Crash Course में, जिसका नाम संभव Prelims Crash Course है। डेली लाइफ क्लासेस कंडक्ट की जाती हैं, मेजॉरिटी ऑफ द सिलेबस यहाँ पर ऑलमोस्ट आपका कंप्लीट होने को जा रहा है। अपार्ट फ्रॉम दैट अगर आपको लगता है कि आपको कंप्लीट क्रैश कोर्स की जरूरत नहीं है, आपके कुछ कुछ ऐसे सेक्शंस हैं जिनको आप ढंग से नहीं कवर कर पाए हैं, जिनकी आपकी नॉलेज अच्छे से गेन नहीं कर पाए, कॉन्सेप्ट्स पे ग्रास्प अच्छी नहीं है, तो आप उन इंडिविजुअल courses को भी अवेल कर सकते हैं। इकोनॉमी हो गया, एनवायरनमेंट हो गया, पॉलिटी हो गया, सभी के आपको इंडिविजुअल courses भी यहाँ पर अवेलेबल है मात्र दो हज़ार रुपये में। ठीक है जी, तो ये बेसिक्स इन्फॉर्मेशन थी। उसके अलावा ये एक बेसिक सी लिस्ट है उन सभी इंडियन कंपनीज की जिनमें SVB की फंडिंग यहाँ पर देखी गई है। तो इसमें आपके कार वाला, ठीक है जी, पेटीएम, रेजर पे जो कि वाई कॉम्बिनेटर के साथ यहाँ पर एसोसिएटेड है, एडुरेव, ये सारी ऐसी बड़ी बड़ी कंपनीज हैं जिन पर डेफिनेटली किसी ना किसी तरीके की दिक्कतें आ सकती हैं। बट हालांकि अगर हम बात करें पेटीएम के जो वहाँ पर करता धरता है, तो उन्होंने क्या कहा है, एक ट्वीट वहाँ पर किया था कि जी नहीं, हमें किसी प्रकार का एक्सपोजर इस टाइम पे नहीं है, जितना भी यहाँ पर इन्वेस्टमेंट था SVB का उससे वो एग्जिट कर चुके हैं। तो कह सकते हैं कि चलो ये थोड़ा सा यहाँ पर बच चुके हैं, बट डेफिनेटली जो बाकी स्टार्टअप्स हैं उन पर यहाँ पर किसी प्रकार की दिक्कतें आ सकती हैं। कैपिटल क्रंच यहाँ पर क्रिएट हो सकता है, जिसकी वजह से एम्प्लॉय रिटेंशन जो एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट रहता है किसी भी स्टार्टअप के लिए, स्टार्टअप को ग्रो करने के लिए, वो वाला फैक्टर यहाँ पर देखा जा सकता है। तो देखते हैं किस प्रकार से यहाँ पर SVB के इस कोलैप्स से हमारे स्टार्टअप्स उभरते हैं। Apart from that Indian government इसके लिए क्या कर रही है? इंडियन गवर्नमेंट में बेसिकली जो हमारी मिनिस्ट्री ऑफ आईटी है, उन्होंने फाइनेंस मिनिस्ट्री को यहाँ पर कहा है कि भाई साहब आप थोड़ा बहुत कुछ एक प्लान डिवाइस कीजिए कि जितने भी हमारे अफेक्टेड स्टार्टअप्स हैं उनको थोड़ा बहुत लोन प्रोवाइड यहाँ पर किया जा सके, कम इंटरेस्ट रेट पर प्रोवाइड किया जा सके, ताकि वो एक शॉर्ट टर्म बेसिस की लेंडिंग उन्हें दी जा सके, जिसके चलते वो इस कैपिटल क्रंच वाली सिचुएशन से बाहर आ सकें। ठीक है जी, तो यही बेसिक्स इन्फॉर्मेशन थी जो कि मैं आपके साथ यहाँ पर शेयर करना चाह रहा था। आई होप सभी चीज़ें आपको क्लियर हो गई हो। कमेंट बॉक्स में जो आपको मैंने होमवर्क दिया है डेफिनेटली उसका आंसर कीजिएगा, और इसी तरीके से रेगुलरली इस इनिशिएटिव को फॉलो करते रहिए जहां पर हम ऐसे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स, इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स को डिस्कस करते रहते हैं। हालांकि मैंने लास्ट सेशन में या उससे पहले एक बार कहा था कि हम प्रीमिक्स में कहा था कि हम शायद नीर और रीर के बारे में बात करेंगे, तो डेफिनेटली नेक्स्ट वीक का जो आपका फ्यू मिनट्स रहेगा उसमें जरूर हम उस चीज़ को डिस्कस करेंगे। So that will be all, all the very best, have a good preparation.